Pet vet town में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Cobectan lc intramammary tube के बारे में। दोस्तों Cobectan lc है ये पशुओं में जो दुधारू एनिमल है, गाय भैंसों में कब इसको अपन यूज़ कर सकते हैं, कौन सी कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं और उसके साइड इफ़ेक्ट क्या रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों Cobectan lc intramammary tube है जो आठ ग्राम की सिरिंज में उपलब्ध है और इसको दोस्तों MSD कंपनी इसको बनाती है। और जहाँ तक इसके अंदर साल्ट की बात करते हैं, Cefquinome इसके अंदर साल्ट होता है, पचहत्तर एम जी इसके अंदर Cefquinome जो sulphate है मिलता है। और दोस्तों Cefquinome है फोर्थ जनरेशन का एंटीबायोटिक है जो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव जो बैक्टीरिया है उनकी ग्रोथ को रोकने का काम करता है, उनको नष्ट नहीं करता है, उनकी ग्रोथ को रोकने का काम करता है, जिससे क्या है कि पशु को, जिस पशु को जो थनैला या mastitis हुआ है वो जल्दी से रिकवरी कर जाता है। दोस्तों बात आती है इसके यूज़ की। दोस्तों यूज़ की जहाँ तक बात है, हर पशुपालक भाई, हर डेयरी फार्मर को इसके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी डेयरी फार्मर की बात आती है तो बात आती है मैनेजमेंट की। और दोस्तों अच्छा मैनेजमेंट तब होता है कि जब अपने पशुओं को mastitis से बचाए रखें। तो इसके बारे में अपने को नॉलेज होना चाहिए कि जब भी अपने पशुओं को इस तरह के सिम्टम दिखते हैं जहाँ पे mastitis हो पशुओं को, तो वहाँ पे अपन इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि इसका यूज़ कब किया जाता है। दोस्तों ज़्यादातर इसका यूज़ है दुधारू पशुओं में किया जाता है, जब दुधारू पशुओं में mastitis हो जाता है। और दोस्तों पशु में जब क्लिनिकल mastitis होता है उस समय अपन इसका यूज़ कर सकते हैं। पशुओं के दूध में अचानक से चेंजिंग आ जाती है, पशु दूध एकदम से कम कर जाता है, दूध के अंदर फ्लेक्स आने लग जाते हैं और कभी-कभी दूध पानी की तरह आने लग जाता है। तो दोस्तों उस कंडीशन में क्लिनिकल mastitis में अपन इसका उपयोग कर सकते हैं। और दोस्तों जब भी इसका उपयोग किया जाए तो उपयोग करने से पहले जो teat है, थन है, उनको अच्छे से साफ़ कर लेना चाहिए, आगे का जो हिस्सा है। नहीं तो दोस्तों जहाँ से दूध निकलता है कभी-कभी उसके आसपास गंदगी होती है तो इसकी जो, जो इंट्रामैमरी ट्यूब के साथ अंदर चली जाती है। तो दोस्तों जब भी अपन यूज़ करें पहले अपन अच्छे से साफ़ करें, नहीं तो इसके साथ अल्कोहल के टावल आते हैं उनसे अपन क्लीन करें। और अच्छे से teat को साफ़ करने के बाद ही क्या है कि इंट्रामैमरी ट्यूब को है जो थन के अंदर चढ़ाया जाए। और दोस्तों जब भी इसे इंट्रामैमरी जो ट्यूब है आठ ग्राम की सिरिंज है जब थन में चढ़ाया जाए तो उससे पहले क्या है कि जो थन में से जितना भी दूध है उसको जो बाहर निकाल लें और बाहर निकालने के बाद इसको चढ़ाएँ। अब दोस्तों बात आती है कि अपन कितने घंटे बाद इसको रिपीट कर सकते हैं और कितने दिन तक अपन लगातार इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जो इफेक्टिव जो teat है, जो थन है, जिसका दूध का जो कलर चेंज हुआ है, दूध अचानक से कम हो गया है, दूध के अंदर छिचड़े आ रहे हैं और दोस्तों दूध पानी की तरह आ रहा है, उसमें अपन क्या करें, बारह-बारह घंटे से अपन रिपीट कर सकते हैं। और दोस्तों एक थन में तीन मिल्किंग तक अपन तीन बार लगातार अपन इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर इसके विड्रॉल पीरियड की बात करते हैं कि इस जो इंट्रामैमरी जो सिरिंज है ट्यूब का उपयोग करने के बाद में जो मिल्क में, जो दूध में इसका जो असर रहता है वो सात मिल्किंग तक रहता है।
एटी फोर आवर्स तक रहता है और जो मीट में जो इसका असर है जो टू डेज़ तक इसका रहता है। और दोस्तों जहाँ भी आपको लगता है पशुओं में mastitis हो जाता है किसी न किसी कारण से, तो वहाँ पे आप एडवांस में ये ट्यूब ला के रख सकते हो। और अगर आप एडवांस में लाते हो तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा कि इसका जो स्टोरेज है दो से आठ डिग्री पे ही किया जाए, क्योंकि दोस्तों अगर अपन रूम टेम्परेचर पर रखते हैं या इसको बाहर धूप में रख देते हैं तो ये वहाँ पे ये काम नहीं करेगी, ये बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए क्या है कि इसका जो स्टोरेज है वो दो से आठ डिग्री पे अपने को इसका स्टोरेज करना है। अगर अपन एडवांस में ला के रखते हैं कि अपने को लगता है कि अपने पास अच्छी गायें हैं, दुधारू जो गायें हैं, वहाँ पे बार बार mastitis हो जाता है, तो कभी कभार अपने एडवांस में ला के रखते हैं, तो वहाँ पे इस बात का आपको खास ध्यान रखना होगा। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।